Hello everyone, welcome back to my channel math skills with Naziya. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ annual exam test paper for class second. आप लोगों के लिए बच, बच्चों के लिए ये वर्कशीट बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। अगर आप लोग बच्चों के साथ ये वर्कशीट को शेयर करते हैं तो आप लोगों के बच्चे एनुअल एग्जाम के लिए अच्छे से तैयारी कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है एट द फॉलोइंग। देखिए यहाँ पर एट द फॉलोइंग लिखा है, इसका मतलब है हमें प्लस करना है। फर्स्ट वाला क्वेश्चन दिया है twenty one plus three, twenty one plus three करेंगे तो क्या आंसर आएगा guys, twenty two, twenty three, twenty four. ठीक है, फोर प्लस सिक्स यहाँ पर आएगा टेन। ठीक है, यहाँ पर है फाइव प्लस सिक्स, यहाँ पर आएगा इलेवन। ये है फाइव प्लस फिफ्टीन, यहाँ पर आएगा ट्वेंटी। एटीन प्लस टू ये है ट्वेंटी। ठीक है, फोर प्लस एट ये होगा ट्वेल्व। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैच द फॉलोइंग। यहाँ पर हमें मैच द फॉलोइंग लिखा है, इसका मतलब है हमें जो नंबर्स दे रखे हैं उन्हें मैच करना है। लेकिन मैच कैसे करना है पहले आप लोग ये देखिए, fifty four minus twenty three लिखा है, इसका मतलब है यहाँ पर माइनस होगा। इन सभी में माइनस के निशान लगे हुए हैं, इसलिए हम सभी में आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे। माइनस करते हुए जो आंसर होगा उसे हम मैच करेंगे। तो चलिए इसको करते हैं हम लोग माइनस। फिफ्टी फोर में से अगर ट्वेंटी थ्री को माइनस करेंगे क्या आएगा गाइज, फिफ्टी फोर में से ट्वेंटी थ्री को माइनस करेंगे गाइज थर्टी वन बचेगा। ठीक है, तो यहाँ पर इसको मैच करेंगे हम लोग थर्टी वन से। यहाँ पर है एटी नाइन, एटी नाइन में से सिक्सटी को अगर हम लोग माइनस करते हैं तो आंसर बचेगा ट्वेंटी नाइन, इसलिए इसको हम लोग मैच करेंगे ट्वेंटी नाइन से। ठीक है, फिर उसके बाद है sixty seven minus thirty nine, sixty seven में से हम लोग थर्टी नाइन को माइनस करेंगे तो आंसर होगा ट्वेंटी एट, इसलिए हम लोग इसे मिला देंगे ट्वेंटी एट से। फिर सेवेंटी थ्री में से फिफ्टी नाइन को माइनस कीजिए, क्या बचेगा फोर्टीन, तो इसलिए हम लोग इसको मिला देंगे फोर्टीन से। I hope कि आप लोगों को ये वर्कशीट अच्छी लग रही होगी, पसंद आ रही होगी। आप लोगों के बच्चों को अगर आप लोग इसी तरह की वर्कशीट देंगे और ऐसे मैच द फॉलोइंग बना कर देंगे और एट द फॉलोइंग ऐसा करके देंगे तो बच्चों को अलग से एडिंग और subtraction करने के लिए एक पेज दीजिए, उन लोगों को एडिंग और subtraction अलग से करवाइए, उसके बाद आप लोग उन्हें ये फॉलोइंग करवाइए और ये मैच द फॉलोइंग करवाइए, add the following and match the following. उससे बच्चों की प्रैक्टिस एडिंग की और subtraction की अच्छे से हो पाएगी। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। A book has eighty pages, Mohan read sixty six pages, how many pages are left to be read. यहाँ पर कहा गया है कि एक लड़का है मोहन, जिसने एक बुक में से 80 पेजेस हैं जिसमें से उसने 66 पेजेस को रीड कर लिया है, यानी पढ़ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर, यहाँ पर कहा गया है कि how many pages are left to be read. Left यहाँ पर जो कीवर्ड दिख रहा है सभी को मैंने बताया था, अगर ऐसे कीवर्ड होते हैं तो उसमें subtraction होता है, ठीक है। तो इसलिए 80 में से 66 को हम लोगों को माइनस करना होगा। चलिए 80 में से 66 को माइनस करते हैं, क्या आंसर बचेगा? 14। इसका मतलब हुआ इसकी थर्ड वाला इसका करेक्ट ऑप्शन है। अब हम लोग करेंगे question number 4। Question number 4 देखिए, 23 fill in the blanks, 25 has between are. यहाँ पर 23 और 25 दे रखा है, इसके बीच का हमें नंबर बताना है। इन चारों ऑप्शंस में से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? 24, 84, 14, 54। आप बताइए 23 और 25 के बीच में क्या आता है? 24। इसका करेक्ट ऑप्शन है ये, ठीक है गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैच द फॉलोइंग। यहाँ पर फिर से हम लोगों को multiplication के मैच द फॉलोइंग दिए हुए हैं। आप लोग एक रफ पेपर पे अलग मैच द फॉलोइंग तो हैं, लेकिन इसको अलग से एक पेज पर सॉल्व कीजिए। किसको सॉल्व करेंगे आप लोग? multiplication को सॉल्व करेंगे, क्योंकि इसके बीच में multiplication का निशान लगा है गाइस। तो multiplication को एक पेज पर सॉल्व कीजिए, उसके बाद जो आंसर आता है उसे आप मैच कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर 2 को 5 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 2 का टेबल 5 टाइम्स पढ़ेंगे, टू फाइव ज़ा टेन, तो इसलिए हम लोग इसको मैच करेंगे 10 से, ठीक है। एट थ्री ज़ा, एट का टेबल 3 टाइम्स पढ़ेंगे तो एट थ्री ज़ा कितने हुए? एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, तो इसको मैच करेंगे हम लोग 24 से। सिक्स टू ज़ा, यहाँ पर हुए सिक्स टू ज़ा कितने हुए? 12, तो इसको मैच करेंगे इससे, ठीक है। थ्री थ्री ज़ा, तो थ्री थ्री ज़ा हम लोग करेंगे 9। ये हम लोगों ने मैच द फॉलोइंग करे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, how many metres are there in a 1 kilometre. यहाँ पर कहा गया है कि 1 किलोमीटर में कितने मीटर्स होते हैं बताइए। तो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा, अ, 2000 metre, 10 metre, 1000 metre and 1 metre. इसका करेक्ट ऑप्शन होगा 1000 मीटर, ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राइट डाउन 253। यहाँ पर 253 को कैसे लिखा जाएगा आप लोग बताइए। 253 को नंबर्स में हम लोग कैसे लिखेंगे? ये रिया 283, 253, 459 और 163। तो आप बताइए कौन सा करेक्ट ऑप्शन है? ये वाला 253। आई होप कि आप लोगों को ये वर्कशीट आपकी आज की पसंद आई होगी। अगर वर्कशीट पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइज़।